हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं समीर मलिक एक बार फिर स्वागत करता हूं आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम सीखेंगे बिल्लियों को कैसे नहलाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, बिल्ली हमने ले ली है और बिल्ली को बाथ टब में हमने रखा है। ये अपना जो वाश बेसिन होता है, हाथ वगैरह धोते हैं, छोटे बच्चे रहें चाहे बड़े, आप अपने घर में बड़ा वाला वाश बेसिन लगाएं तो आपके ये काम आ जाएगा। वाश बेसिन में जो छोटा वाला जो नल लगाते हैं दोस्तों, वो छोटा वाला नल आप मत लगाइएगा, क्योंकि छोटे वाले नल में हाथ धोने में भी परेशानी होती है। बड़ा वाला लगाइएगा इस टाइप का, जो ऊपर से राउंड, तो आपको काफ़ी स्पेस मिल जाएगा। पहला ये हो गया। इसमें जब आप देखिए कि आपका 10-11 बजे का जो पानी आ रहा है, वो अगर नॉर्मल आपका थोड़ा सा नॉर्मल या तो हल्का गर्म टाइप का रहता है, आज ये गर्मी का डेट है, गर्मी का दिन है अभी, उसमें आपको इस टाइप का नहलाना है जैसे आप हम नहला रहे हैं, आप देख रहे हैं। आँख के ऊपर पानी बिल्कुल नहीं जाना चाहिए दोस्तों। आँख के ऊपर आप धीरे धीरे ऐसे ले करके, जैसे हम ले रहे हैं, आँख को धीरे धीरे सहलाइए ताकि उसके नाक और मुंह के अंदर मत जाए पानी, ये इस टाइप का, ताकि पीछे की ओर गिरे, कान में भी बिल्कुल पानी ना जाए और हल्का धीरे धीरे आने दीजिए। आजकल देखिए बिल्ली पालना बहुत आसान हो गया है, क्योंकि डॉग से मेंटेनेंस भी कम रहता है, डॉग से देखभाल भी बहुत कम करना पड़ता है। बहुत लोग क्या है, पेट्स के शौकीन हैं, जो लोग कॉलोनी में रहते हैं या जो लोग कोई जॉब कर रहे हैं या जो लोग कुछ इस टाइप का। एक मिनट के लिए ब्रेक लगाऊंगा, फिर दूसरी बात। ये फर्स्ट बात जो है, ये माइकोडिन शैम्पू है। <clears throat> माइकोडिन शैम्पू इस्तेमाल कीजिए फर्स्ट बात के लिए, जिससे उसके फंगस हों या फिर कहना चाहिए कि ये स्मूथ शैम्पू है बहुत ज़्यादा, है ना, ये कुछ ऐसा हार्म बिल्कुल नहीं है ये, और बाल को और ज़्यादा मुलायम कर देता है। ध्यान रहे दोस्तों, आपको नहलाना वन मंथ के बाद ही है। अगर कोई फंगस वगैरह नहीं है आपको, आपके कैट को, तो वन मंथ के बाद ही नहलाना है। वन मंथ प्लस जो है, ठीक है, फोर्टी फाइव डेज़ हो जाते हैं। और इस बीच में अगर कोई समस्या आती है तो समस्या के लिए भी बहुत सारे उपाय हैं। पाउडर है कि स्किन है, और भी बहुत सारा। कई बार देखा गया है कैट में हल्का इन्फेक्शन हो जाता है, अगर आप डेली कपड़ा बदल दें उनका तो नहीं होता है। तो ये हो गया दोस्तों, ये किस शैम्पू से नहलाना है, कैसे नहलाना है, स्क्रीन पे आप देखते रहिए, बाकी हम आपको बता रहे हैं। अब उसके बाद हो गया, कॉलोनीज़ में रहते हैं या इधर उधर रहते हैं, तो आजकल क्या है, डॉग्स वगैरह दिन में दो तीन बार लेकर के घुमाने जाना बहुत ज़्यादा ऑड हो गया है। और सुरक्षा की दृष्टि से डॉग भी बहुत अच्छा है। हम एक्चुअल में डॉग लवर ही हैं, डॉग को हम ख़राब नहीं बोल रहे हैं, समय की पाबंदी और समय की वजह से ऐसा बता रहे हैं कि कौन सा पेट्स आपके लिए सूटेबल है, वो आप सूट करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं बिल्ली का रख रखाव के ऊपर। तो बिल्ली को देखिए आप कमरे में रख सकते हैं। बिल्ली जहाँ पे रहती है वहाँ पे एक ट्रे लगा दीजिए। कहना चाहिए कि ट्रे में हल्का बालू या तो लकड़ी का भूसा या तो फिर अलग से इनका आता है पोटी करवाने वाला, ठीक है, वो लगा दीजिए, बहुत लंबा चलता है, है ना। तो अगर आप कोई व्यवस्था नहीं है तो कागज़ का टुकड़ा भी आप उनको दे सकते हैं, पुराना रद्दी कागज़ का टुकड़ा। हम्म, उसमें ट्रे में लेटरिन बाथरूम करते हैं, आप उसको बाहर जा कर के फेंक आइए। उसके बाद दो दिन में एक बार आप आराम से, एक दिन में एक बार, जिसकी जैसी सुविधा, ठीक है। इसमें एक चीज़ और है, एक बार के लिए हम जब घर छोड़ करके बाहर जा रहे थे तो अमेज़ोन पे इसका ऑटोमेटिक फीडर मिलता है, auto automatic drinker, automatic feeder मिलता है इनका। वो अगर आप लगा देते हैं और ट्रे तीन चार रख देते हैं तो समझिए आपके आते तक घर गंदा भी नहीं होगा। ये लोग अपना एक एक ट्रे से दूसरा, दूसरा से तीसरा और आराम से ये लोग रह भी जाएंगे। और कहना चाहिए कि ये बहुत अच्छा मेंटेनेंस, आपके आते तक ज़्यादा कोई बदमाशी भी नहीं करेंगे क्योंकि आप तो इनको दाना दे करके जाएंगे। बिल्ली का चलन पहले से बहुत ज़्यादा बढ़ा है दोस्तों। हम पिछले सात साल से इसी का काम कर रहे हैं। हमारे पास इसके साथ साथ में और पंच फेस है, एक्सट्रीम पंच है, सेमी पंच है, तो जो जैसा क्वालिटी और जो जैसा बजट। हाँ, डॉल फेस नहीं है, डॉल फेस पे काम करना बंद कर दिए हैं। सेमी पंच, पंच और एक्सट्रीम, ठीक है, तीनों के बच्चे अलग अलग निकलते हैं, अलग अलग हिसाब से हम उसको सेल करते हैं। आ, सेल का रेट जगह के हिसाब से कम ज़्यादा हो सकता है, तो बिल्कुल चौंकने वाली बात नहीं है। बहुत लोग ऐसे हैं कि चौंक जाते हैं। हमारे पास एक्सट्रीम पंच जो है वो 45 से लेकर के 65,000 तक बिका है। हमारे पास पंच जो है वो समझिए बारह हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार तक बिका है। सेमी पंच का भी लगभग उन्नीस बीस ऐसा ही रेट रहता है, ठीक है। लास्ट टाइम अगर कोई लॉट लेता है तो टेन थाउजेंड तक मिल जाता है उसको। और अगर उसका बजट और भी कम है, हमारे जो मित्र जो हैं, जो लेने वाले जो फ़ोन उन करते हैं, तो हमारे जो जानने वाले हैं आसपास में, हम उनसे डॉल फेस उनको अरेंज करा के दे देते हैं। डॉल फेस का अराउंड आठ हज़ार से बारह हज़ार के अंदर, उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो ट्रिपल कोट है, वेन क्वालिटी है, वो कितना बड़ा है, क्या साइज़ होगा, मदर फादर कैसे हैं, कैसे उनको पालन पोषण किया गया है, उसमें कैसा मेंटेनेंस है, ये सब। अब वेन क्वालिटी कैसा होता है, वेन क्वालिटी देखिए, खड़े होने के बाद जो बराबर शेप में होता है उसको बिल्लियों में बहुत अच्छा माना गया है, क्योंकि वो हैवी बोन्स में होते हैं और उसका एक अलग ही ब्लड लाइन है, इसीलिए उसको वेन क्वालिटी बोलते हैं, टॉप क्वालिटी का। इसमें बिल्लियों की प्रजाति में बता दूं, एक जो चलन में बहुत ज़्यादा है वो हिमालयन है। पर्शियन के नाम में लोग कुछ भी पकड़ा देते हैं लंबे बाल वाला, तो आप उसको देख करके ख़रीदें, क्योंकि बहुत सारी बिल्लियाँ हाइट में बड़ी भी होती हैं। आप एक बार चर्चा कर लें कि आपको बड़ी वाली बिल्ली चाहिए, छोटी वाली बिल्ली चाहिए, कि किस टाइप का उसका मदर फादर है, वो आप देख लीजिए, उसके बाद ही आप मार्केट से बाय कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। कहीं से भी किसी भी शॉप से, पेट शॉप से उठाते हैं दोस्तों, तो कई बार हमको फंगस वगैरह का भी सामना करना पड़ता है। उस चीज़ को आप देख लीजिए, मदर फादर की क्वालिटी क्या है, किस टाइप का है। कोशिश कीजिए कि अक्सर आप सेमी पंच पंच पालने का, क्योंकि अगर डॉल्फेस आप भी पालेंगे तो रिटर्न बहुत अच्छा नहीं आने वाला। अगर कोई बिजनेस के लिए सोच रहा है तो भी, और कोई बिजनेस के लिए अगर नहीं भी सोच रहा है तो भी, क्योंकि आपको दो चार हज़ार रुपये ज़्यादा लगा करके अगर कोई अच्छी क्वालिटी का आप बिल्ला या बिल्ली खरीद रहे हैं, जो कि आप लॉन्ग टाइम कम से कम बीस तीस साल तक आराम से, सॉरी मतलब पंद्रह पंद्रह सत्रह साल तक आराम से आप चलाने वाले हैं जिसको, क्योंकि एज ए पेट ये इस टाइप का है कि आप इसको ट्रेनिंग देंगे तो अपने साथ में बाहर भी लेके जा सकते हैं या घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलती, खुले में भी आप इसको रख सकते हैं। अब हो गया दोस्तों नहलाना और आप लोगों से बहुत अच्छी अच्छी बातें। इस बीच में अगर आपको कुछ भी चाहिए, टर्की, मुर्गी, पॉलिश कैप, सिल्की, कोलंबियन, ब्रह्मा, एग्जॉटिक, तो बिल्कुल संपर्क कीजिए। नंबर।